नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से STUDY8HOME और राज एजुकेशन हेल्प में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की हमारी class रहेगी दिल्ली पुलिस ड्राइवर ऑनलाइन कोर्स में हमारी आज तेरहवीं class है वो रही है, चल रही है। दोस्तों आज का हमारा वीडियो रहेगा हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट पर, जिसे हम HSRP भी बोलते हैं। बहुत अच्छे पर्सन यहाँ पर बन सकते हैं, बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन है, उनका कलेक्शन करके हम आपके सामने आए हैं। दोस्तों अगर आप दिल्ली पुलिस ड्राइवर की वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं और दोस्तों अगर आप अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारा कोर्स है वो ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्स STUDY8HOME पर उपलब्ध है। इसके अलावा कोर्स के अंदर ई बुक भी मिल जाएगी, टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी। इसके अलावा आप केवल ई बुक भी ले सकते हैं, केवल टेस्ट सीरीज है वो भी ले सकते हैं। तो course, e book, test series ये लेने के लिए आप तुरंत STUDY8HOME mobile application है वो आप लिंक से या प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप लिंक प्राप्त करना चाहते हैं, टेलीग्राम का लिंक प्राप्त करना चाहते हैं, तो आपको हमारे व्हाट्सअप नंबर जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं इन पर आपको मैसेज है वो करना होगा। जैसे आप मैसेज करोगे तो आपको एक अपने आप एक मैसेज प्राप्त होगा जिसमें आपको ऐप का लिंक, टेलीग्राम का लिंक है वो उपलब्ध हो जाएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों यहाँ पर आपको सिलेक्टेड जो है वही क्लासें आपको यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट दी जा रही है। वहाँ पर जो कोर्स है, कोर्स में सारी की सारी क्लासें हैं वो अपलोड लगातार है वो की जा रही है। तो दोस्तों आज का ये हमारा वीडियो रहेगा कि जो हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट है, अगर आपको दोस्तों पता है, आपको ये पता है कि इस HSRP को हिंदी में क्या बोलते हैं, तो आप उसका नाम है कमेंट सेक्शन में बताएं। मैं आपको इस वीडियो में बीच में बताऊंगा कि इस जो प्लेट है इसको हम हिंदी में क्या नाम से पुकारते हैं। बहुत अच्छा नाम है, आपने कभी नहीं सुना होगा, मैं ये मान सकता हूँ। वो नाम अगर हमारी परीक्षा में आ जाए तो दोस्तों हम कंफ्यूज हो सकते हैं। तो आपको इसका ध्यान रखना है कि भी हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट है इसको हिंदी में क्या कहते हैं। तो आप हिंदी में जो इसका नाम है कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएं। तो दोस्तों मैं पाँच सेकंड का वेट करता हूँ, आपने कमेंट सेक्शन में जरूर लिखा होगा। चलो शुरू करते हैं, आज इसके बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे ए टू जेड। जितनी भी जानकारी हमारे लिए जानकारी मतलब जाना जरूरी है वो सब जानकारी आज यहाँ पर हम प्राप्त करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि HSRP की आवश्यकता क्यों पड़ी या इससे पहले क्या व्यवस्था थी। पुरानी नंबर प्लेट के बारे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं। वाहनों में पंजीकरण नंबर हेतु एक नंबर प्लेट लगाई जाती है, सभी को पता है, जो सामान्यतः लोहे की या प्लास्टिक की सीट की हो सकती है, बिल्कुल सही बात है। यह प्लेट दो लोहे के नट और बोल्ट के माध्यम से कसी जाती है, जिस कारण इसे आसानी से वाहन के लगाया या उतारा जा सकता है, यह भी बात सही है। इस प्रकार से आसानी से पंजीकरण प्लेट को वाहन से उतारने व लगा लेने के कारण काफ़ी हद तक आपराधिक प्रवृत्तियां बढ़ने लगी थी। आप किसी भी वाहन की दूसरे वाहन की जो नंबर प्लेट है अपने वाहन पे लगा के आप मार्केट में घूम रहे हो, ठीक है, और कोई अपराध करते हैं तो अपराध में उस नंबर प्लेट जो आपने लगा रखी है उसके मालिक के पास में है वो मतलब कि वो दोषी माना जाता है। इस प्रकार की घटनाएँ, कुछ आपराधिक घटनाएँ हैं, उनको अंजाम लोग दे रहे थे। इससे बचने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश जारी किया था कि इस प्रकार की व्यवस्था हो कि हर कोई दूसरे की जो आपकी जो नंबर प्लेट है उसका प्रयोग नहीं कर सके। इसके लिए हाई सिक्योरिटी जो रजिस्ट्रेशन प्लेट है इसका इस्तेमाल है करने का सुप्रीम कोर्ट का आदेश था। इन बढ़ते अपराधों को रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला सुनाया जिसके तहत प्रत्येक वाहन के एक हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट लगाई जाएगी जो निम्न अनुसार होगी। मैं आपको वो ऑफिशियल जो आदेश है वो भी दिखाऊंगा। ऑफिशियल आदेश की जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम चेन्नल पर मिल जाएगी, मैंने सेंड कर दी है, आप देख सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। संपूर्ण जानकारी आपको उस पीडीएफ में भी मिल जाएगी। अब मैं आगे बात करता हूँ, कुछ चीज़ें उसमें ऐसी है जो आपको वहाँ पर समझ में नहीं आएगी, मैं आपको यहाँ पर सरल तरीके से आपको वो बताऊंगा। जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्रालय भारत सरकार द्वारा यह घोषणा की गई है कि वाहनों पर हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट लगाई जाएगी। ये घोषणा किसने की है दोस्तों? मोर्थ ने, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय, अंग्रेजी में मैं बात करूँ तो M O R T H, ministry of road transport and highways, इस डिपार्टमेंट ने ये आदेश जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के पालना में जो मोर्थ डिपार्टमेंट है इसने ये आदेश निकाला है कि भी प्रत्येक वाहन है उस पर ये जो हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट है वो लगानी अनिवार्य है। तो दोस्तों इसके आगे मैं बात करता हूँ। अब आपने कमेंट सेक्शन में इसका हिंदी में नाम बता दिया होगा, इसका आप हिंदी में नाम यहाँ पर आप देख पाएंगे। इस आदेश का नाम अति सुरक्षा रजिस्ट्रीकरण प्लेट आदेश 2018 है। सबसे पहले जो ये आदेश निकाला मोर्थ ने, किसने निकाला है? M O R T H, MoRTH ने, यानी कि ministry of road transport and highways ने जो आदेश निकाला, इसका नाम क्या है? इसका नाम है अति सुरक्षा रजिस्ट्रीकरण प्लेट आदेश 2018। रजिस्ट्री जो आदेश का नाम है, जो ये नियम बनाया गया है, जो अधिनियम बनाया गया है, इसका नाम क्या है? 2018 के नाम से। इस बात का आपको सबसे पहले ध्यान रखना है। और ये आदेश है कब से लागू हुआ है? तो दोस्तों ये लागू है 1 अप्रैल 2019 से भारत में इसको लागू है वो कर दिया गया है। तो ये भी ध्यान रखना है कि भी HSRP के लिए जो आदेश जारी किया गया था कि भी प्रत्येक वाहनों पर अब HSRP लगाई जाएगी, तो ये आदेश कब से लागू है? 1 अप्रैल 2019 से लागू है। ये भी आपको ध्यान में रखना है। अर्थात 1 अप्रैल 2019 के बाद नए खरीदे जाने वाले वाहन या बेचे जाने वाले वाहनों पर अति सुरक्षा रजिस्ट्रीकरण प्लेट का ही उपयोग अनिवार्य रूप से किया जाएगा। तो इसका मतलब यह हुआ कि आपके सामने एक नाम आया है अति सुरक्षा रजिस्ट्रीकरण प्लेट, तो ये किसका नाम है? HSRP का हिंदी में नाम है HSRP, जिसे हम हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट अंग्रेजी में बोलते हैं, उसका हिंदी में नाम अति सुरक्षा रजिस्ट्रीकरण प्लेट है नाम रखा गया है। तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना है। अब HSRP को अंग्रेजी में मैं बात करूँ तो इसकी फुल फॉर्म क्या आप यहाँ पे देख सकते हैं, हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट, मैंने आपको कई बार बता दिया है, हिंदी नाम भी दे सकते हैं अति सुरक्षा रजिस्ट्रेशन प्लेट। अब देखो यहाँ पर एक शब्द ये आ सकता है, रजिस्ट्रेशन आ सकता है, रजिस्ट्रीकरण आ सकता है, ठीक है, या रजिस्टर आ सकता है। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि यहाँ पर रजिस्ट्रेशन ही होगा, अंग्रेजी में क्या है? रजिस्ट्रेशन नाम है। तो इस बात का भी आपको ध्यान में है वो रखना है। प्रत्येक चीज़ अब आपको एक एक पॉइंट जो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ आपको ध्यान में रखना है। आपके एग्जाम में ये पूछा जा सकता है, प्लेट धातु, जो प्लेट होती है वो किसकी बनी होती है, किस धातु की बनी होती है? एल्यूमिनियम धातु की बनी होती है, आपको पता होगा। इसको बार बार अगर आप इस प्रकार से मतलब मोड़ते हैं तो ये आसानी से टूट भी जाती है, आपको पता हो तो, ठीक है। तो आगे मैं बताता हूँ रिबट, रिबट किसे कहते हैं? प्लेट को वाहन में कसने के लिए एक बार उपयोग आने वाली एल्यूमिनियम रिबट काम में ली जाती है। यानी कि जो माना कि ये प्लेट है, प्लेट के ऊपर यहाँ पर एक रिबट लगाई जाती है, एक यहाँ पर लगाई जाती है। ये रिबट इस प्रकार के मतलब कि नट टाइप के होते हैं कि इनको एक बार लगा देने के बाद में इनको तोड़कर ही उतारा जा सकता है या तोड़कर ही खोला जा सकता है, बिना तोड़े इस प्लेट को नहीं वहाँ से हटाया जा सकता है। इस बात का आपका ध्यान रखना है। तो आगे मैं देखता हूँ आकार, इसके आकार की बात करें तो प्लेट के कोने वृत्ताकार है, यानी कि गोल आकृति में है, यानी कि ये प्लेट है तो इसके कॉर्नर गोल राउंड में है, क्या है इसके कॉर्नर क्या है, राउंड आकार में है। इस बात का आपको ध्यान में रखना है। आगे मैं बात करता हूं होलोग्राम। प्लेट पर क्रोमियम, क्रोमियम धातु से बना, क्रोमियम से बना एक अशोक चक्र का चिन्ह नीले रंग में बनाया गया है, जिसका आकार 20 गुणा 20 एम एम होगा। इस बात को आप ध्यान रखना है। यानी कि होलोग्राम बना हुआ है किसका, क्रोमियम से बना एक होलोग्राम है, वहां अशोक चक्र बनाया गया है। अशोक चक्र क्या होता है, इस प्रकार से अशोक चक्र बनाया होता है, इसमें तीलियां बनाई होती है। आप सभी को पता है ये भारत का राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह है।
तो आप इसमें 24 तीलियां बनी होती है और ये चिन्ह किस कलर में बना हुआ है, नीले कलर में बना हुआ है। और इसका आकार क्या है, बीस गुणा बीस एम एम, यानी कि इसकी चौड़ाई भी चौड़ाई लंबाई कितनी है, यानी कि बीस गुणा बीस। मैं आपका इसका लाइव आपको प्रूफ ही दिखाऊंगा। ये बीस गुणा बीस इस प्रकार से होलोग्राम का आकार है वो यहाँ पर है। आपको इस ये देखो, इस होलोग्राम से आपको चार चीज़ें याद रखनी है। एक तो क्रोमियम से बना है, अशोक चक्र बना है, नीले रंग में बना है, आकार बीस गुणा बीस का है। अब बात करता हूँ मैं तीसरी प्लेट, ये क्या होता है, ये क्या मामला है। तीसरी प्लेट, एक तो प्लेट होती है आपके आगे फ्रंट में, एक प्लेट होती है आपके पीछे। इन दोनों प्लेटों के अलावा साइड में भी एक तीसरी प्लेट लगी होगी, ये भी नियम लागू किया गया है। जो फोर व्हीलर वाहन होते हैं इनमें तीसरी प्लेट भी लगी होगी जो साइड में होगी, क्योंकि जो टोल टैक्स भरते हैं वहाँ जाते हैं तो वहाँ टोल नाके पर जो कर्मचारी होते हैं उन्हें देखने के लिए, या आप कहीं भाग रहे हैं साइड में पुलिस वाला है तो वो आपके आगे पीछे वाले नंबर देखने में सक्षम नहीं है तो वो साइड वाले नंबर भी देख सकता है, तो उसे हम तीसरी नंबर प्लेट के नाम से जानते हैं। तो अब ये तीसरी जो नंबर प्लेट है इसका आकार क्या होगा, जो वाहन के साइड में लगाई जाती है उसका आकार सौ गुणा साठ एम एम होगा, यानी कि जो साइड में जो आप नंबर प्लेट लगाओगे वो उसकी लंबाई तो सौ एम एम होगी लेकिन चौड़ाई साठ एम एम होगी। इस बात का आपको ध्यान में है वो रखना है, प्रत्येक चीज़ को ध्यान में रखना है, कोई भी चीज़ भूलनी नहीं है। सब चीज़ अगर याद रखोगे तो सब कुछ काम अच्छा होगा, आपके एग्जाम में अच्छे नंबर आएंगे, ठीक है। I N D, नीले रंग में I N D लिखा हुआ होलोग्राम होगा। आपको यहाँ पर होलोग्राम तो ये ऊपर अलग हो गया, यहाँ पर केवल I N D सब लिखा होगा और ये किस कलर में होगा, ये होगा दोस्तों होलोग्राम I N D नीले रंग में बना होगा। ये कि भारत का एक अंतर्राष्ट्रीय कोड भी आप इसे कह सकते हैं, I N D क्या है, भारत का अंतर्राष्ट्रीय कोड, क्योंकि I N D का मतलब होता है इंडिया, यानी कि भारत का वाहन है। इस नंबर प्लेट को देखकर, I N D को देखकर आप ये कह सकते हैं कि ये वाहन है वो भारत में बना हुआ है या भारत में पंजीकृत वाहन है, ठीक है। आगे मैं बात करता हूँ ब्लैक कॉर्नर। इस नंबर प्लेट पर चारों ओर कॉर्नर पर ब्लैक पट्टी लगी होगी जिस पर तिरछे यानी कि 45 डिग्री पर इंडिया लिखा होगा। इंडिया शब्द एरियल बोल्ड टाइप लिपि में होगा। यहां पर आपको तीन चार बातें आपको सीखने को मिली है। सबसे पहली बात तो ब्लैक कॉर्नर क्या होता है मैं बता देता हूं। ये ब्लैक पट्टी माना ये पट्टी है, इसके को जो इसका जो बाहरी भाग है, यहाँ पर जो ये भाग है इसके चारों ओर जो कॉर्नर है इस कॉर्नर पर एक ब्लैक पट्टी बनी होगी। ये ब्लैक पट्टी है, ये चारों ओर होगी। पहली बात तो कॉर्नर पर ब्लैक पट्टी, इसका रंग काला होगा, 45 डिग्री पर ये मतलब कि इस पर इंडिया लिखा होगा। अभी इंडिया किस भाषा में लिखा होगा, एरियल बोल्ड टाइप में। आपको इस बात का ध्यान में है वो रखना है, एरियल बोल्ड टाइप में ये है वो लिखी होगी। क्या ब्लैक कॉर्नर पे जो इंडिया सब लिखा होगा वो तिरछा लिखा होगा। जैसे मैं बात करूं अभी, जैसे मैं लिखता हूं I N D I N D I India, मैंने तिरछा लिखा यानी कि 45 डिग्री के कोण पे आपको ये लिखा मिलेगा। अब मैं बात करता हूँ स्नैप लॉक। स्नैप लॉक, यह प्लेट ऐसी स्नैप लॉक से फिट होगी जो स्नैप लॉक न तो हटाया जा सकता है और न ही दोबारा से इसका उपयोग है वो किया जा सकता है। इसको आप रिबट बोल सकते हैं, स्नैप लॉक बोल सकते हैं, एक ही बात है जो मैंने अभी आपको रिबट बताया था। अब मैं बात करता हूँ लेजर कोड की। लेजर कोड की प्लेट पर ऑटो जनरेटेड, ऑटो जनरेटेड 9 अंकों का विशिष्ट लेजर कोड होगा जो आसानी से नहीं मिटेगा, लगा होना जरूरी होगा। अब मैं बात करता हूँ लेजर कोड की। तो जो ऑफिशियल आदेश है उसमें आपको कम से कम 10 अंक लिखे होंगे मिलेंगे, लेकिन इसको शिथिलता देते हुए इसको 9 अंक भी बना दिए गए हैं, यानी कि जो लेजर कोड है वो 9 अंकों में भी है वो हो सकता है। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। अब ये जो होंगे इसमें दो अक्षर दो अक्षर तो अंग्रेजी के होंगे, बाकी न्यूमेरिकल यानी 1 2 3 4 5 जो भी संख्या होती है इस प्रकार से होंगे। तो 7 तो होंगे न्यूमेरिकल, 2 होंगे आपके जो अंग्रेजी के वर्ड होते हैं उनमें से। दोस्तों इसकी कम से कम जो ऑफिशियल आदेश था उसमें 10 अंक बताए गए थे, लेकिन इसको इसका मतलब इसमें छूट दी गई है, 9 अंक भी इसमें हो सकते हैं, ठीक है। अगर ये सीरीज आगे बढ़ती जाती है और अगर ये सीरीज खत्म हो जाती है तो इसको 3 संख्या में भी कर दिया जाता है, इसलिए वहाँ पर 10 संख्या है वो बताई गई है। अगर आपसे पूछते हैं तो आपको इसमें 9 ही बतानी है, ठीक है। आगे मैं बात करता हूँ पी I N code. ये पिन नहीं है, ये पिन दूसरा पिन है, जो हम पिन कोड समझते हैं वो पिन कोड नहीं है। इस पिन का नंबर, इस पी I N का जो नाम है वो है लेजर कोड को पी I N code यानी कि परमानेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर के नाम से भी जाना जाता है। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि HSRP पर पी I N number लिखा होता है, उसका मतलब होता है परमानेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर, और इस लेजर कोड के बिना पंजीकरण प्लेट मान्य नहीं होगी, ठीक है। आगे मैं बात करता हूँ एल्यूमिनियम से बनी यह एक, एक एम एम मोटी शीट पर रेट्रो रिफ्लेक्टिव टाइप की होगी, जो कम से कम 200 मीटर की दूरी से आसानी से देखी जा सके। ये इस प्रकार की बनी होनी चाहिए कि 200 मीटर दूर से भी कोई व्यक्ति है इस पर लिखे शब्दों को या अक्षरों को या अंकों को आसानी से देख पा सके, पढ़ सके। ये प्लेट एल्यूमिनियम की होगी, एक एम एम मोटी होगी और रेट्रो रिफ्लेक्टिव टाइप की होगी। अब रेट्रो रिफ्लेक्टिव क्या होता है? रिफ्लेक्टिव यानी होता है प्रतिबिंब, या मैं बात करता हूँ चमकने वाली। रिफ्लेक्टिव यानी होता है चमकने वाली, यानी इस प्रकार से बनी होगी कि ये आपको है वो अलग-अलग रंगों में चमकती हुई नजर है वो आएगी। तो आपको ये याद रखना है, रेट्रो रिफ्लेक्टिव टाइप की है, एक एम एम मोटी है और ये 200 मीटर से दूर से देखी जा सकने वाली प्लेट होगी। अब मैं इसको लाइव आपको प्लेट है वो दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नंबर प्लेट यहाँ पर बनी हुई है। दोबारा से बताता हूँ मैं, थोड़ा सा इसको बड़ा करके दिखाता हूँ। अब आप इसमें देखते हैं कि यहाँ पर सबसे पहले एक तो होलोग्राम बना हुआ है जो मैंने आपको बताया था, क्रोमियम बेस्ड होलोग्राम चक्र image, practically impossible to be remove और टेम्पर, यानी इसको डैमेज करना और हटाना इंपॉसिबल है। रिफ्लेक्टिव प्रॉपर्टीज, यानी कि ये रिफ्लेक्ट करता है, यानी कि अलग-अलग रंगों में चमकता है, किसी भी एंगल से आप देख सकते हैं ये चमकेगा। नंबर 2 है हॉट स्टाम्प्ड फिल्म, जो मैंने आपको काली फिल्म बताई थी, ब्लैक पट्टी जो चारों ओर होती है, इस हॉट स्टाम्प्ड फिल्म भी इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Hot stamped film. इसका मतलब है security purpose to hot stamped letters numericals I N D national identity and standardisation, यानी कि इस पर जो नेशनल आइडेंटिटी है, हमारा राष्ट्रीय प्रतीक है, वो इस पर I N D शब्द है वो लिखा होगा। किस पर? ये जो चारों ओर ये जो ब्लैक पट्टी इस पर बनी हुई है, इस पर I N D शब्द है वो लिखा हुआ होगा। दोस्तों आगे मैं बात करता हूँ, आगे है स्नैप लॉक। ये स्नैप लॉक, यहाँ पर दो स्नैप लॉक आप देख सकते हैं। Once fastened it can not be removed और रीयूज्ड, ग्लोबली ये कुछ दिखाई नहीं दे रहा इसका कुछ क्या जो भी है, मतलब कि ये स्नैप लॉक है, इसको हटाया नहीं जा सकता। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर जो लेजर कोड है, ये लेजर कोड के बारे में बताता है, ये लेजर कोड है और यहाँ पर ये रेट्रो रिफ्लेक्टिव शीट का इस्तेमाल किया गया, यानी ये अपने आप में चमकता है, ठीक है। और जो ये शब्द बने हुए हैं दोस्तों, इन शब्दों के ऊपर I N D I A India शब्द है वो लिखा गया है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। पैंतालीस डिग्री के कोण पर लिखा गया है, इस बात को भी आपको ध्यान में है वो रखना है। मैं एक दूसरे एंगल से आपको बताने का प्रयास करूँगा। सबसे पहले देखते हैं high security registration plate, hot stamped chromium based hologram यहाँ पर बना हुआ है, आप देख सकते हैं। I N D वो लिखा हुआ है, इनग्रिज्ड I N D legend, और यहाँ पर लेजर कोड लिखा हुआ है, नो डिजिट में कोड है। आप यहाँ पर देख पाएंगे कि यहाँ पर आई ए लिखा गया है और नो डिजिट में है। आगे मैं बात करता हूँ स्नैप लॉक यहाँ पर दिखाया गया है, सिक्योरिटी इंस्क्रिप्ट यानी कि इस पर इसको सिक्योरिटी पर्पज से इस इन अक्षरों को है उभारा गया है, ये ऊपर निकले हुए हैं और ब्लैक कलर में है, इस प्रकार से बने हुए हैं कि आप इसको किसी भी एंगल से देखेंगे तो ये आपको आसानी से नजर है वो आ जाएंगे। इसके अलावा embossed borders and alpha numerals, यानी कि जो ये बॉर्डर बनाया गया है इसको भी कुछ अलग तरीके से बनाया गया है, यानी कि इस पर भी कुछ है वो मतलब कि इस प्रकार से मतलब इंडिया सब लिखा गया है तिरछा करके। इसके अलावा मैं बात करता हूँ सुपीरियर ग्रेड रिफ्लेक्टिव शीटिंग, यानी कि ये सुपीरियर ग्रेड यानी कि उच्च दक्षता वाली जो नंबर प्लेट है उसका इस्तेमाल यहाँ पर है वो किया गया है। यहाँ पर स्नैप लॉक भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर अलग तरीके से भी दिखाया गया है। अब मैं आपको ऑफिशियल जो आदेश है उसमें किस प्रकार से इसका सबसे पहली बात तो होलोग्राम का यहाँ पर डायग्राम बताया गया है ऑफिशियल आदेश में, जहाँ पर आप देख सकते हैं होलोग्राम की जो मतलब चौड़ाई है बीस एम एम है और जो विड्थ और जो हाइट दोनों है वो बीस बीस एम एम है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा मैं बात करता हूँ आपके थर्ड प्लेट के बारे में। थर्ड प्लेट के बारे में थोड़ी सी आपको जानकारी मैं आपको यहाँ पर शेयर करना चाहूँगा। यहाँ पर थर्ड प्लेट के बारे में बताया गया है, बाकी हमने वहाँ पर आपको जानकारी दे दी ऊपर। थर्ड प्लेट की जानकारी मैं आपको यहाँ पर दे देता हूँ। सबसे पहले आप देखते हैं यहाँ पर ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट, उसका नाम होगा, जैसे यहाँ पर नाम आ गया national capital territory of Delhi, तो ये नाम आ जाएगा। इन नामों का जो आकार होगा वो ऊपर पाँच एम एम खाली जगह होगी, इस पाँच एम एम जो हाइट में ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट नाम होगा और इस पाँच एम एम का खाली स्पेस आ जाएगा। फिर से पाँच एम एम मोटाई में ये जो परिवहन कार्यालय इसका नाम आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको देखना है फिर से पाँच एम एम ये खाली स्थान, फिर ये दस एम एम, ये जो बीच के अक्षर होंगे इनकी हाइट दस एम एम होगी। आपको मैं बता देता हूँ ये तीसरी प्लेट है। ये कौन सी प्लेट है? ये तीसरी प्लेट के बारे में मैं आपको जानकारी बता रहा हूँ। ये पहली और दूसरी नहीं है। पहली और दूसरी का जो अक्षरों का आकार है वो दोस्तों यहाँ पर दस एम एम नहीं होगा, इस बात का आपको ध्यान में है वो रखना है। इसके अलावा मैं बात करता हूँ यहाँ लेजर कोड होंगे वो भी दोस्तों इसके लिए भी ये ढाई एम एम मोटाई के होंगे। क्या लेजर कोड है वो ढाई एम एम, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा भी हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं आप, मैं दोबारा से बताता हूँ, ये दो पॉइंट पाँच ये लेजर कोड यहाँ पर है, लेजर ब्रांडेड यहाँ पर लिखा गया है। तो यहाँ पर इसके अलावा यहाँ पर क्या लिखा होगा, ईयर ऑफ फर्स्ट रजिस्ट्रेशन, जो वाहन का पंजीकरण हुआ है वो वर्ष भी यहाँ पर लिखा होगा, वो कितनी मोटाई में होगा, वो दस एम एम की मोटाई में होगा। यहाँ पर होलोग्राम बनाया होगा, उसकी होलोग्राम की जो हाइट है वो कितनी होगी दस एम एम और विड्थ भी कितनी है दस एम एम। लेकिन मैं बता दूं ये तीसरी प्लेट की बात हो रही है, यही होलोग्राम अगर आगे और पीछे की प्लेट पर बना, बनाना है तो दोस्तों इसकी हाइट और विड्थ है बीस गुणा बीस एम एम है वो होगी। इस बात का आपको ध्यान में है वो रखना है।
इसके अलावा आप नीचे देख सकते हैं, नीचे भी खाली स्पेस है दस एम एम का यहाँ पर आप देख सकते हैं रखा गया है। इस जो प्लेट है इसकी जो लंबा चौड़ाई है वो सौ एम एम है और हाइट है वो साठ है। यहाँ पर एक एम, एक, एक एम एम है वो इसके प्लस में एक्स्ट्रा इसमें छोड़ी गई है, साठ प्लस एक रखा गया है, सौ प्लस एक रखा गया है। लेकिन इसका मैन्युअली हम आदेश में देखें तो वहाँ पर साठ गुणा सौ एम एम इसकी जो डायमेंशन है वो बताई गई है। मैं इसका आपको ऑफिशियल आदेश है वो दिखाना चाहूँगा। ये भारत का गजट है, आप देख सकते हैं भारत के गजट में इसका प्रकाशन हुआ है। और इसके अलावा मैं बात करूँ, ये मंगलवार दिसंबर चार दो हज़ार अठारह की बात है। यहाँ पर आप डेट देख, देख सकते हैं। यहाँ पर इसके बारे में पूरी जानकारी वो बताई गई है। ये पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पे भेज दूंगा। ये एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में परिवर्तित होगा। ये ओरिजिनल है। ये नियम का संक्षिप्त नाम केंद्रीय मोटरयान सोलहवां संशोधन नियम दो हज़ार अठारह है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये संशोधन कहाँ किया गया है? मोटर व्हीकल एक्ट नाइनटीन एटी एट में नहीं किया गया है। ये केंद्रीय मोटरयान नियम उन्नीस सौ नवासी में दोस्तों जो नियम पचास है उसमें ये परंतु जोड़ा गया है, यानी कि C M V R central motor vehicle act, जो मोटर व्हीकल रूल है, एक्ट नहीं है, सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल, उसका नियम पचास है, वहाँ पर ये परंतु जोड़ा गया है। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। किसमें? C M V R nineteen eighty nine, ये जो नियम है इन नियमों में जोड़ा गया है। आगे आप इसमें पूरी जानकारी देख सकते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से लागू होगा, नियम पचास में जोड़ा गया है। इसका नाम क्या होगा? अति सुरक्षा रजिस्ट्रीकरण प्लेट, इस नाम से इस अधिनियम का नाम रखा गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इंग्लिश में भी बताया गया है। यहाँ पर यह गजट प्रकाशन आप देख सकते हैं, इसमें पूरी जानकारी होगी। मैं इसको धीरे से स्लाइड कर रहा हूँ, आप इसकी जानकारी वो पूरी देख सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पर देखो ये बीस गुणा बीस एम एम लिखा हुआ है। क्रोमियम आधारित होलोग्राम प्लेट शीर्षस्थ बाईं ओर के कोने पर सामने और पीछे दोनों प्लेटों पर ताप स्थापन द्वारा लगाया जाएगा, जो कि हटाया नहीं जा सकता। और ये कम से कम दस एम एम, दस अंकों की स्थायी पहचान संख्या जो मैंने लेजर कोड के बारे में बताई थी, लेकिन इसको बाद में नो कर दिया गया है। आपको इसको ध्यान रखना है। जो लेजर कोड के प्रथम दो अक्षर होंगे वो किस प्रकार से होंगे, यहाँ पर इसके बारे में वर्णन किया गया है। ये हमारे लिए काम की जानकारी नहीं है, हमें इसको ज़्यादा डीपली जाके कंफ्यूज नहीं होना है, आपको नहीं सीखना है ये। यहाँ पर आप देख सकते हैं अक्सर इंडिया सब लिखा गया है पैंतालीस डिग्री पर एरियल बोल्ड में यहाँ पर बताया गया है कि किस प्रकार से होगा। और जो ये तीसरी प्रकार की तीसरी रजिस्ट्रेशन प्लेट है ये सौ एम एम गुणा साठ एम एम आकार की होगी, विंडशील्ड के बाईं ओर के भीतर भाग पर लगाई जानी है। इस प्रकार से आप इसमें आसानी से इसको देख सकते हैं। अब इसमें देख आप देख सकते हैं इसमें केवल तीन दो ही पिक्चर दी गई। एक तो ये दिया गया है कि होलोग्राम का आकार, एक जो थर्ड रजिस्ट्रेशन प्लेट है उसको बताया गया है कि भी ये किस प्रकार से होगी। तो आप देख सकते हैं इसका पूरा मैंने आपको ये दिखा दिया है प्लेट। ये आपको पीडीएफ है, टेलीग्राम पे मिल जाएगी, आप वहाँ पर भी देख सकते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों के पास में जरूर शेयर करें ताकि वो भी इसको सीख सकें। अगर आपने कोर्स आज तक परचेस नहीं किया है तो आप कोर्स परचेस कर सकते हैं। कोर्स परचेस करने के लिए आपको हमारा मोबाइल एप्लीकेशन है वो डाउनलोड करना होगा।
और मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद में इसके अंदर आपको over course O U R C O U R S E over course के अंदर जाना है। इसके अंदर जाओगे दिल्ली पुलिस ड्राइवर के लिए कोर्स मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप ओल्ड पेपर पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो वो भी हमने इस पर अपलोड है वो कर दिए हैं। लगभग तीस से अधिक तीस प्लस पेपर हमने अपलोड कर दिए हैं और ये सारे के सारे पेपर इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में। सबसे बड़ी बात तो ये है कि दोनों भाषाओं में है और इनके आंसर यहाँ पर आपको पूरे के पूरे बता दिए गए हैं, ये भी बहुत बड़ी बात है। तो ये सब कुछ आप ही के लिए कर रहे हैं, तो दोस्तों आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप इस वीडियो को थोड़ा सा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में बताएं कुछ अगर कोई सुझाव है आपका जो भी है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद। संपर्क सूत्र आपको लिख रहा हूँ मैं, आप इन नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं, मैसेज भेज सकते हैं, अपना सुझाव जो भी है, कोई भी हेल्प चाहिए तो आप मैसेज कर सकते हैं। जय हिंद।